प्यार का रंग कैसे बना रेड जाने ये इतिहास की कुछ बातें प्यार का रंग रंगों का नाम सुनते ही दिल खिल उठता है और लाल रंग की बात हो तो जहन में प्यार के फूल खिले लगते हैं हम सभी लाल रंग को प्यार से जोड़ कर देखते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इतने सारे रंगों में से सिर्फ लाल ही प्यार का रंग कैसे बना और इसका इतिहास क्या है जी हाँ आज हम आपको प्यार का रंग लाला रंग के प्यार के प्रतीक बनने के बारे में ह बताने डा रहे हैं. लाल रंग किसका है प्रती इक? चीन में लाल रंग को भागएवा और शांती का रंग माना जाता है. इसके अलावा दुलहने भी अपनी शाधी पर लाल रंग की कपड़े पहनती है. लाल रंग सबसे ज़्यादा पर्वरफुल माना जाता है और आसपास देखें तो लाल रंग सबसे ज्यादा आकर्शित भी करता है। हमारी संस्कृती से लेकर विग्यापनों तक में लाल रंग को वरियता दी जाती है। यहां तक कि ट्राफिक सिगनल पर रूखने के लिए भी लाल रंग को ही चुना गया है। लाल रंग को खत्रे का संकेत मानने की शुरुआद भी मध्ययुग में हुई थी जब किसी भी किले के उपर लाल रंग के जंडे को शत्रू के आकर्मन के संकेत के रूप में लगाया जाता था। इसके अलावा प्यार का रंग लाल रंग इतिहास की कई भावनाओं और असासों से जुड़ा है। प्रसिद फ्रेंच कविता रूमंडे लारोज में एक बगीचे में लेखक लाल रंग का फूल ढून रहा है। ये लाल रंग का फूल उसके जीवन में स्त्री प्रेम की तलाश है। सेंट वैलेंटाइन का जन्म 14 फरवरी को 292 में हुआ था। लाल रंग आज से ही नहीं बलकि सद्यों से प्रेम का प्रतीक प्यार का रंग बना हुआ है। इसके अलावा लाल रंग का फ्रेम से संबंध होने का एक और कारण है और वो ये है कि लाल रंग शारीरिक आकरशन से जुड़ा हुआ है। एक स्टड़ी के दवरान पुरुषों को महिलाओं की अलग-अलग तस्वीरें दिखाएगी जिनमें पुरुषों ने लाल रंग की कपड़े पहने महिलाओं की तस्वीरों को ज्यादा आकरशित बताया। इस बात से पता चलता है कि लाल रंग किसी को भी अपनी और आकरशे करने की शक्ती रखता है और जहां आकरशन है वहाँ प्रेम होने की समभावना ज्यादा होती है। कोई पुरुष लाल रंग की कपड़े पहनता है तो ये उसके स्टेटस सिंबल को दर्शाता है